तथाकथित शराब घोटाले के मामले में दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया की जमानत याचिका पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने ED को कड़ी फटकार लगाई है। सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने ED से कई कड़े सवाल पूछे। सुप्रीम कोर्ट ने पूछा कि जो आरोप आप लगा रहे हैं उसका सबूत कहाँ है। जस्टिस संजीव खन्ना ने पूछा कि सरकारी गवाह के बयान पर कैसे भरोसा करेंगे, क्या ये बात कानून में स्वीकार्य होगी। सुप्रीम कोर्ट ने ED से पूछा कि अगर मनी ट्रेल में मनीष सिसोदिया की भूमिका नहीं है तो फिर मनी लॉन्ड्रिंग में उन्हें कैसे आरोपी बनाया गया और क्यों। सुप्रीम कोर्ट ने ED को फटकार लगाते हुए कहा कि आपकी दलील महज एक अनुमान है, जबकि ये सब कुछ सबूतों के आधार पर होना चाहिए। अगर कोर्ट में जिरह होती है तो आपका केस दो मिनट में ही गिर जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने ED और सीबीआई दोनों को फटकार लगाते हुए पूछा कि सबूत कहाँ है। सुप्रीम कोर्ट ने पूछा कि अप्रूवर के बयान के अलावा क्या कोई और सबूत है आपके पास। इतना ही नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने यह भी पूछा कि जो घोटाले का आरोप आप लगा रहे हैं उसकी रकम कहाँ है। ED और सीबीआई दोनों ही जांच एजेंसी सुप्रीम कोर्ट में मनीष सिसोदिया के खिलाफ कोई ऐसा सबूत पेश नहीं कर पाए जिससे लगे कि मनीष सिसोदिया इस घोटाले में शामिल हैं। जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा कि ऐसा लगता है कि मनीष सिसोदिया इन सब में शामिल ही नहीं है। सुप्रीम कोर्ट से आई इन टिप्पणियों के बाद अब आम आदमी पार्टी को थोड़ी राहत मिलती हुई नजर आ रही है, लेकिन अगर गोदी मीडिया चैनल को देखेंगे तो अभी भी गोदी मीडिया यही चिल्ला रही है कि आम आदमी पार्टी का हर एक नेता दागी है और अब पूरी की पूरी पार्टी के खिलाफ ED कार्रवाई करने वाली है। ये जग जाहिर है कि इस तरह की छापेमारी ठीक चुनाव से पहले किया जाता है, जिससे कि विपक्षी नेताओं को डराया जा सके। अब मनीष सिसोदिया की जमानत याचिका पर अगली सुनवाई सुप्रीम कोर्ट 12 अक्टूबर को करेगा।